हेलो फ्रेंड, आज हम सभी का थर्ड लेक्चर है, ठीक है। और थर्ड लेक्चर में आज surveying से रिलेटेड स्टडी करने वाले हैं classification of survey. Classification of survey से आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे कि एक्चुअल सर्वे में क्या वर्क होता है, किस किस बेस पर हमें सर्वे की ज़रूरत पड़ती है, कौन-कौन से ऐसे वर्क हैं जहां पर हमें सर्वे की ज़रूरत होती है। तो ये सब अगर आपको आइडिया रहेगा तो आप पहले से ही डिफाइन कर पाएंगे कि ये सर्वे कितना इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो जैसा आप ये नेक्स्ट स्लाइड में देख रहे हैं कि क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे जो, अ, पूरा का पूरा हम देखने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे में, क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन सर्वे यहाँ पर एक पॉइंट देख सकते हैं कि survey can be classified into various category, okay, depending on methods use and nature of the field. Depending on methods of use, किस वे से आप, अ, सर्वे कर रहे हैं, and nature of the field, field का नेचर कैसा है, किस तरीके का फील्ड है, हिली एरिया है, प्लेन एरिया है, या किस तरीके का है, उसके ऊपर या उसके बेस पर इंस्ट्रू-, या इंस्ट्रूमेंट के बेस पर क्लासिफाई किया गया है, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि depending on method use, depending on nature of the field, depending on instrument, uh, use, इन सब के बेस पे क्या किया गया है, सर्वे को क्लासीफाई किया गया है, जिससे आपको क्लैरिफाई हो सके कि किस तरीके के वर्क के लिए किस तरीके का सर्वे किया जाता है, ताकि आपको आइडिया मिल सके। ओके, जैसे यहाँ पे देख सकते हो कि पहला जो यहाँ पे दिया है चेन surveying की बात किया है। ओके, चेन surveying क्या है, ये सबसे सिंपलेस्ट, अ, surveying है, इस तरीके से बोल सकते हो। इससे क्या किया जाता है, ओनली लीनियर मेजरमेंट किया जाता है। क्या किया जाता है, लीनियर मेजरमेंट किया जाता है। और लीनियर मेजरमेंट मतलब कोई भी दो पॉइंट, ग्राउंड के कोई भी दो पॉइंट है उसके बीच का डिस्टेंस मेजरमेंट करने के लिए किया जाता है, ठीक है। Angular measurement are not taken. जो आप चेन सर्वे की बात करेंगे तो वहां पर एंगुलर मेजरमेंट नहीं ले पाएंगे, एंगुलर मेजरमेंट नहीं ले पाएंगे। जहां पर जैसी रिक्वायरमेंट होती है उसी के बेस पे हम ये सर्वे करते हैं। तो जहां पर सिर्फ डिस्टेंस मेजरमेंट करना हो, डिस्टेंस ही फाइंड आउट करना हो और वो प्लेन एरिया हो, तो ऐसे जगह पे हम चेन सर्वे का यूज कर सकते हैं बाय टेप और बाय चेन। ओके, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के चेन दिख रहे हैं। ये चेन है, ये ओपन किया हुआ है तो उस टाइप का है। जैसे कोई दो पॉइंट है उसके बीच का डिस्टेंस करना है या कोई भी पॉइंट को आ, कोई लाइन से इंडिकेट करके बताना है, तो वो सारा डिटेल आप चेन सर्वे में कर सकते हैं, ठीक है। इसका अलग से एक चैप्टर है जिसका नाम है लीनियर मेजरमेंट, उसमें आप डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। डिटेल से चेन क्या होता है, टेप क्या होता है, चेन के टाइप्स क्या होते हैं, टेप्स के टाइप्स क्या होते हैं, ये सारा कुछ आपको समझने को मिल जाएगा, ठीक है। डिटेल में आप समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे पिक्चर्स में देख रहे हैं जिस तरीके से चेन है, टेप है, यहाँ पर टेप तो नहीं है, सिर्फ चेन को बताया है, और ये वर्क सिर्फ होता है लीनियर मेजरमेंट के लिए। ओके, आगे नेक्स्ट देख सकते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे में कंपास सर्वे। तो कंपास सर्वे में क्या एक्चुअल वर्क किया जाता है? कंपास सर्वे में चेन एंड कंपास सर्वे भी आ जाता है। कंपास सर्वे से हम हॉरिजॉन्टल एंगल मेजरमेंट कर सकते हैं। जैसे कि कोई भी दो पॉइंट है, एक पॉइंट पे मेरा स्टेशन है, तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट का हॉरिजॉन्टल एंगल कितना आ रहा है वो सारा measurement with the help of compass survey से आप कर सकते हैं। डिटेल में आप इसमें कर सकते हैं और कंपास में आप बहुत डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। कोई भी अगर प्लेन एरिया है तो उसके एरिया कैलकुलेट करना है तो उसके लिए डेटा ज़रूरत होती है, वो कंपास सर्वे से आपका डेटा मिल जाएगा और उसके बेस पे उसको आप कोई कोई भी अगर मान लो कि आ, कोई कंस्ट्रक्शन आप प्लान बनाना है तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको प्लान एरिया चाहिए, तो प्लान एरिया भी किसकी हेल्प से मिल सकता है? ये सर्वे की हेल्प से मिल सकता है। ठीक है, बाउंड्री एरिया आपको किसकी हेल्प से मिल सकता है? सर्वे की हेल्प से मिल सकता है। आगे देख सकते हैं कंपास सर्वे के लिए कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट होते हैं। तो यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंट दिख रहा हो, ये जो आपके सामने दोनों इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर दिख रहे हैं ये दोनों प्रिज्मेटिक कंपास हैं। इसके साथ साथ हम सर्वेयर कंपास भी यूज करते हैं। सर्वेयर कंपास में जो ये आप देख रहे हैं ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट दिख रहे हैं, ये दोनों साइड में सेम टू सेम रहता है, जिसके इसके बीच में आप देख रहे हो कि ये हॉर्स हेयर है, जिसके थ्रू हम आ, एक लाइनिंग कंसीडर करते हैं या पॉइंट कंसीडर करके और स्ट्रेट लाइन में रखकर और एंगल मेजरमेंट करते हैं। ठीक है, डिटेल में जैसे कि यहाँ पर उसका लाइन डायग्राम है और हर एक पार्ट को यहाँ पर इंडिकेट किया हुआ है। जब ये चैप्टर्स पढ़ेंगे, ये भी एक डिफरेंट चैप्टर है कंपास सर्वे, जब ये चैप्टर से पढ़ेंगे तो आपको और डिटेल में आइडिया मिलेगा कि कंपास सर्वे में क्या-क्या फाइंड आउट करते हैं डिटेल में। जब कंपास सर्वे स्टार्ट करेंगे तभी भी मैं आपको पूरा डिटेल ओवरव्यू बता दूंगा कि इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है। अभी सिर्फ ये जान रहे हैं कि कंपास सर्वे, जैसे यहाँ पे कंपास सर्वे में देख सकते हो कि ये पॉइंट है, ए पॉइंट हॉरिजॉन्टल के साथ कितना ये हॉरिजॉन्टल एंगल बना, ठीक है, ये पॉइंट से ये कितना एंगल बना ये हमें नोट डाउन मिल जाता है। फिर दूसरा का ये, इस तरीके से हमारा क्या एक बाउंड्री मिल जाती है, ये इस तरीके से बाउंड्री मिल जाती है। और ये बाउंड्री कैसे मिलती है, ये डेटा से, ठीक है, ये डेटा कैसे मिलता है, कंपास सर्वे करने से, ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट में देख सकते हैं कि क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे में plane table survey, plane table survey एक तरीके से बोल सकते हैं कि इसमें जो इक्विपमेंट यूज किया जाता है, इंस्ट्रूमेंट जो यूज किया जाता है, वो कंपेयर टू अदर इक्विपमेंट के ये सस्ता होता है, चीप होता है, ठीक है। और ये किस तरीके का होता है मेथड, ये ग्राफिकल मेथड होता है, ये ड्रॉ करके, और ये डायरेक्ट ऑन द साइट आप प्लॉट कर सकते हो। कोई भी अगर बाउंड्री या कोई भी अगर लैंड है उसकी बाउंड्री ऑन पेपर पे मुझे चाहिए, ठीक है, एक परफेक्ट एरिया में, तो वो ऑन द साइट आप फील्ड पे ही वर्क ये दोनों कर सकते हैं। डेटा के साथ साथ डेटा भी वहाँ पे मिल जाएगा, प्लस आपका वर्क भी ऑन द साइट एक साथ ही हो जाएगा। फिर आगे चल के कुछ और एडवांस वर्जन आए थियोडोलाइट सर्वे, ठीक है। थियोडोलाइट सर्वे की हेल्प से आप हॉरिजॉन्टल एंगल भी मेजरमेंट कर सकते हैं, साथ साथ में वर्टिकल एंगल भी मेजरमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और उसके आगे थियोडोलाइट को हेल्प करके और भी आगे क्लासीफाई किया गया है, जैसे कि इन्हीं का यूज करके ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग भी कर लेते हैं, इसी इंस्ट्रूमेंट का यूज करके हम टैक्योमेट्रिक सर्वे भी कर लेते हैं। आगे इसको डिटेल में भी देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर प्लेन टेबल की बात कर रहा था तो प्लेन टेबल इस तरीके का होता है, ठीक है। इसमें आप ये ट्राइपॉड देख सकते हैं, ये बोर्ड है, ठीक है। इसमें ये वाला पार्ट जो है इसको बोला जाता है यू फॉक विथ प्लम्बब। ये वाला आप इसको देख रहे हो, ये आपका आ, इसको बोला जाता है कंपास, और ये आपका लेवलिंग होगा स्प्रिट लेवल, और ये आपके सामने जो दिख रहा है ये एलिडेड, ठीक है। ये इंस्ट्रूमेंट का यूज करके एलिडेड इस तरीके का भी होता है, यहाँ पर दूसरे टेबल पे भी देख सकते हैं, ठीक है। ये उसके इक्विपमेंट हैं जिसका यूज करके हम प्लेन टेबल सर्वे करते हैं। साथ साथ में आपको आइडिया मिले, देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरीके से प्लेन टेबल सर्वे हो रहा है और यहाँ पर आ, किस तरीके से सेट किया जाता है वो भी चीज़ें यहाँ पर यू फॉक विथ प्लम्ब किस तरीके से सेट किया जाता है, एक्चुअली इसका वर्क क्या है, ये प्लेन टेबल सर्वे में आप डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी बाउंड्री है तो किस तरीके से सर्वे करके और ऑन पेपर पे हम उसकी ड्राइंग बना सकते हैं, ताकि बाई स्केल बना के और जो ग्राउंड का है जो बाउंड्री वो हम ऑन पेपर शो कर सकते हैं। नेक्स्ट थियोडोलाइट की जो बात कर रहा था तो इस तरीके का उसका इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक है। इसके भी पार्ट को आप डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर ये एक्सिस हॉरिजॉन्टल एक्सिस बताता है, ये वर्टिकल एक्सिस बताता है, ये लाइन ऑफ साइट बताता है, ठीक है। तो ये सब डिटेल भी जब थियोडोलाइट आप पढ़ेंगे तो उसमें डिटेल में आपको ये सीखने को मिलेगा। इससे रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो भी आपको समझ में आएगा। मेन इसका पर्पज होता है कि इस इंस्ट्रूमेंट का यूज करके हम हॉरिजॉन्टल एंगल के साथ साथ वर्टिकल एंगल भी फाइंड आउट कर लेते हैं, ओके। नेक्स्ट आ जाते हैं थियोडोलाइट सर्वे, ठीक है। आ, किस तरीके से उसका रीडिंग लिया जाता है वो चीज़ें यहाँ पर बताया हुआ है कि जैसे कि ये रीडिंग लेने का भी टेक्निक मैंने ऑलरेडी बता के भी रखा है। अगर इसके प्रीवियस मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में भी देखे होंगे तो उसमें भी ऑलरेडी मैंने ये किस तरीके से रीडिंग नोट डाउन किया जाता है हॉरिजॉन्टल एंगल मेजरमेंट करने के लिए या वर्टिकल एंगल मेजरमेंट करने के लिए, ये रीडिंग को भी डिटेल में मैंने समझाया है, ओके। नेक्स्ट आ जाएगा इसी थियोडोलाइट का यूज करके टैक्यूमेट्रिक सर्वे भी किया जाता है। टैक्यूमेट्रिक सर्वे की हेल्प से आप कोई भी दो पॉइंट के बीच का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हैं, वर्टिकल डिस्टेंस या incline distance with the help of tacheometric you can calculate, okay. चाहे वर्टिकल डिस्टेंस हो, चाहे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस हो, चाहे इंक्लाइंड डिस्टेंस हो, ठीक है। ये सर्वे करने के बाद जो डेटा मिलता है उसकी हेल्प से आप कैलकुलेशन कह सकते हैं इसको इनडायरेक्टली आप कैलकुलेट कर सकते हो, इनडायरेक्टली आप कैलकुलेट कर सकते हो। फिर उसके बाद से आ जाता है लेवलिंग सर्वे। लेवलिंग सर्वे से हम क्या फाइंड आउट करते हैं, वर्टिकल हाइट मेजरमेंट करते हैं, एलिवेशन मेजरमेंट कर लेते हैं, रिलेटिव हाइट फाइंड आउट कर सकते हैं with the help of levelling instrument. Okay, और लेवलिंग इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से होते हैं, और जैसे कि टैक्यूमेट्रिक सर्वे में भी लेवलिंग आ जाता है, ठीक है, लेवलिंग ट्रिग्नोमेट्री लेवलिंग में भी आ जाता है। जो इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं वो है डम्पी लेवल। ओके, ऑलरेडी मैंने इसको डिस्कस कर दिया था टैक्यूमेट्रिक सर्वे से किस तरीके से हम आ, इसका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ये फाइंड आउट कर लेते हैं, या तो इस पॉइंट का लेवल हम बता सकते हैं। मान लीजिए इस पॉइंट का लेवल आपको पता है, इस पॉइंट का लेवल कितना होगा ये भी इसकी हेल्प से हम फाइंड आउट करके बता सकते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट देख सकते हैं लेवलिंग सर्वे में किस तरीके से डम्पी लेवल का यूज करके हम किसी भी पॉइंट का लेवल मेजरमेंट करके बता सकते हैं कि इसका एक्चुअल फर्दर जो पॉइंट है, आगे की जो पॉइंट है उसका लेवल लो है या हाई है, with the help of levelling survey you can define. जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये जो पॉइंट है, ये जो आ, आपको वर्टिकल पॉइंट दिख रहे हैं, ये इसको लेवलिंग स्टाफ बोला जाता है। एक यहाँ पर भी लेवलिंग स्टाफ है और यहाँ पर ये ट्राइपॉड के साथ इंस्ट्रूमेंट सेट है जिसकी हेल्प से हम डेटा कैलकुलेट करते हैं लेवल का। ओके, जैसे इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पर आपका इंस्ट्रूमेंट है और यहाँ पर स्टाफ है, इसका हॉरिजॉन्टल यहाँ पर कैलकुलेट कर दिए कि कितना ये पॉइंट है। कैलकुलेशन करने का मेथड ऑलरेडी समझा है। यहाँ से ये कैलकुलेट किए तो ये रीडिंग मिल गई, फिर यहाँ से हॉरिजॉन्टल लिए तो ये रीडिंग मिल गई। रीडिंग लेने का यहाँ पे तरीका है, बट इस रीडिंग की हेल्प पे आप इस पॉइंट का, इस पॉइंट का और अदर पॉइंट का और भी आगे पॉइंट फाइंड आउट करते हो, वहाँ का आप रिड्यूस लेवल फाइंड आउट कर सकते हो। रिड्यूस लेवल क्या होता है, मीन से लेवल से उसकी हाइट होती है। ओके, नेक्स्ट आपका आ जाता है क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वे में photogrammetric survey. Photogrammetric survey, photogrammetric survey से क्या करते हैं कि बहुत सारे ऐसे प्लेस है जहां पर हम एक्चुअल जा नहीं सकते, जैसे कोई बे है या कोई सी है जहां पर हम नहीं जा सकते, तो वहां पर हमें क्या करना होता है कि एरोप्लेन या हेलीकॉप्टर की हेल्प से, हेलीकॉप्टर की हेल्प से हम फोटोग्राफी सर्वे करते हैं, ठीक है। तो फोटो लेके और उसके बेस पर एरियल कैमरा का यूज करते हैं और उसके बेस पे हम फोटो के बेस पे डिफरेंट डिफरेंट जो आ, आप फोटोज फाइंड आउट किए हैं उनकी हेल्प से हम उसकी मैप बना सकते हैं, ठीक है। उसके भी डिफरेंट डिफरेंट रूल्स होते हैं, वो सारा मेजरमेंट आप कर सकते हैं। फिर बाद में आ जाता है ईडीएम। ईडीएम होता है इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल मशीन, ठीक है। ये इनकी हेल्प से आप मतलब डायरेक्टली आपको मेजरमेंट, कोई भी डिस्टेंस का मेजरमेंट करना है तो आराम से इसको हेल्प से मेजरमेंट कर सकते हैं। जैसे टोटल स्टेशन है, नेक्स्ट आ जाते हैं, जैसे देख सकते हैं फोटोग्रामेट्रिक सर्वे का किस तरीके से यहाँ पर एयरक्राफ्ट से हेल्प से अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट पिक्चर्स यहाँ से कलेक्ट कर रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पर भी डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स मिल जाते हैं। ईडीएम जैसे ये टोटल स्टेशन है, टोटल स्टेशन की हेल्प से हम बहुत सारे जितने भी अभी तक के सर्वे किए वो सारा सर्वे एक टोटल स्टेशन में ही कंप्लीट है, इसीलिए तो इसको टोटल स्टेशन बोलते हैं, ठीक है। सारा जितने भी सर्वे अभी मैंने एक्सप्लेन किए क्लासिफिकेशन, वो सारा एक ये टोटल स्टेशन से ही आप कंप्लीट कर सकते हैं। ईडीएम सर्वे इस तरीके से देख सकते हैं, यहाँ पर सर्वे कर रहे हैं, ओके। नेक्स्ट आ जाएगा ट्रायंगुलेशन, ठीक है। ट्रायंगुलेशन सर्वे में क्या होता है, triangulation is the basic basic method of surveying. When the area to be surveyed is large, triangulation is adopted. The entire area is divided into network of triangle. Triangle base में डिवाइड करके और उसके टोटल इंटायर एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं in triangulation survey, okay. Next point है आपका ट्रावर्सिंग। ट्रावर्सिंग यहाँ पर देख सकते हैं, ट्रावर्सिंग क्या पॉइंट एक्सप्लेन करना चाहता है, और traversing is circuit of survey line, ठीक है। सर्वे लाइन का क्या होता है, एक सर्किट होता है, जैसे कि इलेक्ट्रिक में आपका सर्किट होता है, उसी तरीके से ट्रावर्सिंग भी एक प्रकार का क्या है, सर्वे लाइन का सर्किट है, ठीक है। ये क्या होता है, ओपन भी हो सकता है और क्लोज भी हो सकता है। ओपन से हमें क्लोज बाउंड्री, ओपन है तो क्लोज बाउंड्री नहीं मिलेगी, ठीक है, और क्लोज है तो उससे हमें टोटल एरिया हम कैलकुलेट करके बता सकते हैं कि एक्चुअल कितनी एरिया है। और ये कैसे मेजर करते हैं, थियोडोलाइट की हेल्प से ये ट्रावर्जिंग मिल सकता है, कंपास की हेल्प से ये ट्रावर्जिंग मिल सकता है। तो डिफरेंट डिफरेंट वे हैं, ओके। जैसे यहाँ पे ट्रायंगुलेशन वे देख सकते हो, ट्रावर्जिंग इस तरीके से देख सकते हो। ये वाला आपको पिक्चर जो दिख रहा है ये ओपन ट्रावर्जिंग है, और ये जो आपके इसके सामने जो पिक्चर्स दिख रहे हैं ये क्लोज ट्रावर्जिंग है। There are two pictures, we can define which pictures are open and which are close, okay. Next की बात करें जियोलॉजिकल सर्वे, ठीक है। जियोलॉजिकल सर्वे में क्या किया जाता है, आ, दोनों को कंसीडर किया जाता है, सरफेस को भी और सब सरफेस को भी, ठीक है। सरफेस का मतलब ऑन द सरफेस, ठीक है, सब सरफेस मतलब on the below the surface की बात कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आ, कुछ लोकेट डिफरेंट मिनरल्स की बात करें या रॉक्स की बात करें तो वो सब सर्वे इसकी हेल्प से कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है माइन सर्वे, ठीक है। माइन सर्वे का मतलब ये होता है कि जो डिगिंग करके डीप में डिगिंग करते हैं, जैसे कि कोयला का खदान होता है, तो ऐसी जगह का जो सर्वे किया जाता है वो माइन सर्वे के अंदर आ जाता है। दिस ये पिक्चर्स भी आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके का ये पिक्चर्स इंडिकेट कर रहा है, ओके। यहाँ पे माइन सर्वे में भी आप देख सकते हैं। उसके बाद आता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे, ठीक है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे में क्या इस तरीके के सर्वे में क्या करते हैं, तो it is conducted to locate relics of antiquity, ठीक है, सिविलाइजेशन, किंगडम, फोर्ट, टेम्पल्स, ये सब का सर्वे आर्कियोलॉजिकल सर्वे में आ जाता है। आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट भी होता है इसके साथ साथ। जब ये सर्वे आपको अच्छे से करने आ जाता है तो आपके लिए आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में भी जॉब के ऑफर होते हैं। उसके साथ साथ आ जाता है मिलिट्री सर्वे, ठीक है। तो मिलिट्री सर्वे किसके लिए इंपॉर्टेंट है, या तो मिलिट्री के लिए कह सकते हैं, ठीक है। क्रिटिकल एप्लीकेशंस या कोई बहुत इंपॉर्टेंट है तो वो मिलिट्री सर्वे के अंडर में आ जाता है। इसमें भी एरियल सर्वे को परफॉर्म करके आ, एक पर्पज़ को ध्यान में रखते हुए इसे भी कंसीडर कर लिया जाता है, ठीक है। और ये सारा ऑपरेशन जैसे यहाँ पर आर्कियोलॉजिकल सर्वे के देख सकते हैं पिक्चर्स, मिलिट्री सर्वे का यहाँ पे पिक्चर्स देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाता है classification based on nature of field, ठीक है। Classification based on nature of field की बात करें तो उसमें आ जाएगा लैंड सर्वे, ओके। तो लैंड सर्वे से रिलेटेड आपने जो कंपास की बात कर रहे थे या तो चेन सर्वे की बात कर रहे थे या लेवलिंग की बात कर रहे थे, तो वो तीनों इसके अंदर इंडिकेट कर सकते हैं लैंड सर्वे में, ठीक है। तो land survey is done on land to prepare plan और map of a given area. Topographical, city, cadastral survey are some of the example of the land survey, okay. Next point है हाइड्रोलॉजिकल surveying, ठीक है। Hydrological surveying is also on the basis of nature of field, okay. किस तरीके का फील्ड है उसके बेस पे इसको क्लासीफाई किया गया है hydrological survey. This survey is conducted on और near the body of water such a lake, river, coastal area. This survey consist of locating shore lines of water bodies, ठीक है। वाटर बॉडीज के शोर लाइंस को लोकेट करके बताता है। नेक्स्ट आगे देख सकते हैं किस तरीके का लैंड सर्वे मैप प्लान बनाया गया है सर्वे की हेल्प से, ठीक है। हाइड्रोलॉजिकल सर्वे इस तरीके का मैप आपको देखने को मिल जाएगा, ओके। उसके बाद से आ जाता है एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे, ठीक है। क्लासिफिकेशन सर्वे में एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे और एरियल सर्वे। एरियल सर्वे में आपको फोटोग्राफिक सर्वे आ जाता है। एस्ट्रोनॉमिकल में हम आ, ये सर्वे कंडक्ट करते हैं latitude, longitude, azimuth, local time, ये सब कंसीडर करने के लिए हम एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे यूज करते हैं, ठीक है। एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे इस तरीके से देख सकते हैं किस तरीके से इंस्ट्रूमेंट को यूज करके ये फाइंड आउट करते हैं, okay. This is also astronomical survey. Aerial survey देख सकते हैं, फोटोग्राफी की हेलीकॉप्टर की हेल्प से फोटोग्राफी करके और उसकी हेल्प से मैप या प्लान बनाते हैं, तो उस तरीके के सर्वे को बोला जाता है एरियल सर्वे, ठीक है। एरियल सर्वे, और ये एरियल सर्वे फोटोग्राफिक जो चैप्टर होता है उसके अंदर ये पढ़ने को डिटेल में मिलता है।
उसके बाद आ जाता है प्लान एंड मैप, ठीक है। प्लान और मैप में डिफरेंस हमें पता होना चाहिए कि प्लान तो ऑब्वियसली हमको पता है कि प्लान जो होता है वो स्मॉल एरिया के लिए होता है, मैप जो होता है वो लार्ज एरिया के लिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला पॉइंट बोला है on the basis of objective of surveying is to prepare plan and maps. जैसा ऑब्जेक्टिव होता है सर्वे का उस तरीके से हम प्लान बनाते हैं या तो मैप बनाते हैं। प्लान की बात डिस्कस करेंगे तो plan is a graphical representation to some scale of the features on near और below the surface of the earth as project on the horizontal plane, ठीक है। हॉरिजॉन्टल प्लेन पे इसको डिस्कस कर लेते हैं। Horizontal plane is represented by plane of drawing sheet on which plan is drawn to some scale. However, the surface of the earth is curved, it cannot be truly represented on a plane without distortion, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में अभी यहाँ पर आगे भी देख सकते हैं मैप के बारे में जो बात किया है, तो मैप भी एक प्रकार का ग्राफिकल प्रोजेक्शन होता है। मैप भी क्या होता है, एक प्रकार का ग्राफिकल प्रोजेक्शन होता है। और ये जो होता है यहाँ पर इसको भी देखेंगे तो small the plan is called a map, the plan is called map, ठीक है। दस graphical representation is called a plan if the scale is large while it is called a map if the scale is small, ठीक है। जब scale हम लार्जर लेते हैं तब हमारे लिए प्लान होता है, जब scale स्मॉल लिया जाता है तो वो हमारे लिए मैप होता है। यहाँ पर एरिया की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर बात कर रहे हैं scale का। आगे हम scale भी पढ़ने वाले हैं डिटेल में कि ताकि आइडिया मिल सके कि scale का एक्चुअल यूज क्या है। यहाँ पर लार्ज scale की बात कर रहे हैं, उसके लिए स्मॉल एरिया के लिए जब भी हमें बनाना हो, प्लान बना रहे हैं तो उसके लिए लार्ज scale हम यूज करते हैं। और जब लार्ज एरिया के लिए हम यूज कर रहे हैं तो मैप बनाते हैं, और उसके लिए जो scale यूज किया जाता है वो स्मॉल scale होता है, ठीक है। जैसे यहाँ on plan generally only horizontal distance and vertical direction और angle are shown. On topographical map however the vertical distance are also represent by contour line. Contour line के द्वारा वर्टिकल भी हमें हाइट पता चलता है कि वो लेवल नीचे है या लेवल ऊपर है। लेवल ऊपर को शो करेगा तो वो हिली एरिया को इंडिकेट करेगा, माउंटेन एरिया को इंडिकेट करेगा। लोअर एरिया को इंडिकेट कर रहा है तो कोई पॉन्ड हो सकता है या कोई बे हो सकती है या कोई रिवर का खाई हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जैसे यहाँ पे प्लान देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरीके का मैप देख सकते हैं। अब प्लान और मैप के scale से रिलेटेड ऑलरेडी मैंने आपको डिस्कस करके बता दिया था कि जो प्लान का ड्रॉ किया जाता है वो प्लान का scale जो लिया जाता है वो लार्ज scale में होता है, ठीक है। और वही अगर मैप्स को लिया जाता है तो उसमें जो scale होता है वो क्या होता है, स्मॉल होता है। जैसे यहाँ पर कंसीडर भी देख सकते हैं, वैल्यू, वैल्यू की बात कर रहा है, scale की जो वैल्यू होती है उसकी बात कर रहा है ताकि आपको आइडिया मिल सके। जैसे यहाँ पे scale देख सकते हैं कि ये जो scale आपके सामने पहला ड्रॉ किया गया है वो वन रेशियो वन लाख है, ठीक है, वन रेशियो वन लाख है। It means आप कह सकते हो कि हंड्रेड अगर मतलब यूनिट में इंडिकेट करके बताना है तो अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप यूनिट में भी बता सकते हैं, ठीक है। अभी scale भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, scale भी जो हम यूज करेंगे वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट वर्क के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक और टाइप का scale देख सकते हैं जिसका नाम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी कई सारे पूछे, पूछ लिए जाते हैं, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन। अब ये रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन क्या होता है, देखो scale का डेफिनेशन यहाँ पर जो, जो यहाँ पर लिखा हुआ है सेम scale का ही डेफिनेशन है। The ratio of distance on the drawing to the corresponding actual length of the object on the ground is known as the representative fraction या as known as a scale, ठीक है। Scale को रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन भी बोला जाता है, बट scale में क्या होता है, वहां पे ड्राइंग पर जो डिस्टेंस लिया गया है उसका डिस्टेंस अलग होगा, ग्राउंड पर जो डिस्टेंस है वो अलग होगा। लेकिन अगर आप, अगर पॉइंट मैं बोलूं कि जो रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन की अगर मैं बात करूं तो वहां पर दोनों की यूनिट क्या होती है, सेम होती है, ठीक है। वहां पर यूनिट नहीं बताया गया रहता है, वहां पर यूनिट नहीं होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर नीचे भी लिख सकते हो कि both the distance are same unit. Representative fraction के लिए दोनों की यूनिट क्या होती है, सेम होती है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं फॉर एग्जांपल अगर रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन का फॉर एग्जांपल यहाँ पे बताऊं तो if a scale is 1 centimetre equal to 10 metre, ये scale है, ठीक है। तो अब इसको आरएफ में कन्वर्ट करना है तो आरएफ क्या होता है, 1 सेंटीमीटर हमारा ड्राइंग पे है और 10 मीटर ग्राउंड पर है, तो ये 1 ऊपर रेशियो में है, तो ये 10 सेंटीमीटर जो है, ये 10 मीटर जो है उसको सेंटीमीटर में बनाना पड़ेगा, सेम यूनिट में करना पड़ेगा। तो 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 100, तो ten, sorry 1 metre equal to 100 centimetre, so 10 metre equal to 1000 या 1000 सेंटीमीटर। और बोथ सेंटीमीटर, यहाँ पर भी सेंटीमीटर, दोनों सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएंगे तो आपका आ जाता है 1 upon thousand. This is the scale of R F. Short में इसको आर एफ से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। कोई एरिया भी दिया हो और उसके बेस पे आर एफ आपको कैलकुलेट करना हो तो वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने ऑलरेडी शो करके रखे हैं, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर भी देख सकते हैं 100 मीटर का था, यहाँ पर 1000 मीटर या 1 किलोमीटर का है, 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 1000 मीटर होता है, ठीक है। और 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 1000 जो मीटर, ये scale है, यहाँ पर देख सकते हैं ये scale है, ठीक है, या 1 किलोमीटर। तो इसको आपको क्या करना पड़ेगा, आरएफ में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ओके। दोनों को हम सेंटीमीटर में कर देंगे। ये तो 1 सेंटीमीटर है, बट यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर देख सकते हो ये आपका मीटर में है, तो मीटर को सेंटीमीटर में बनाने के लिए हमने 100 का मल्टीप्लिकेशन किया, उसके बाद हमारा ये वैल्यू आ गया 1 upon one lakh. This is the R F value, okay.
रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन कहाँ कहाँ पर किस तरीके से यूज करते हैं, तो ये पॉइंट देख सकते हैं किस तरीके से इसका आरएफ कैलकुलेट करके लिया गया है। डिफरेंट डिफरेंट अगर scale है तो पहले नंबर तो आपको यूनिट कन्वर्जन की हेल्प लेनी पड़ेगी कि इंच को अगर मिल में कन्वर्ट करना है तो कितना होगा, ठीक है, या तो किलोमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो कितना होगा। ये सब कन्वर्जन आपको आसानी से आना चाहिए, तब आपके लिए ईजी हो सकता है। आगे यहाँ पे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से करते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इस तरीके का रिप्रेजेंटेशन होता है, जो रिप्रेजेंट करते हैं इस तरीके का रिप्रेजेंट करते हैं। इसके भी मैंने ग्राफिकली ड्रॉ करके ऑलरेडी एक्सप्लेन किए हैं, तो वो वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। अब ये टाइप्स ऑफ scale की बात कर रहे हैं, different different types of scale की, ठीक है। जैसे कि प्लेन scale है, डायगोनल scale है, कॉर्ड scale है एंड वर्नियर scale है। There are four type of scale, ठीक है। अभी जो इसके पहले मैंने बताया वो रिप्रेजेंट करने के लिए scale था, यहाँ पर आप जो देख रहे हो ये टाइप्स हैं, ठीक है। ये भी एक आ, मतलब रिप्रेजेंट करने के लिए हैं, लेकिन आपको ये क्लैरिफाई करेंगे कि किस वर्क के लिए किस तरीके का scale हमें यूज करना है। जैसे प्लेन scale के लिए अगर बात करें तो प्लेन scale को कॉमनली हम यूज करते हैं मैप के लिए, और ये scale रिप्रेजेंट करता है टू सक्सेसिव यूनिट को, ठीक है। मीटर के बाद क्या आता है, डेकामीटर, तो सक्सेसिव यूनिट को ही इंडिकेट करने के लिए ये किया जाता है, ठीक है। एज टेंथ मीटर डेसीमीटर, जैसे मीटर है तो उसका डेसीमीटर, ओके। सक्सेसिव यूनिट होना चाहिए, मीटर अगर है तो डेसीमीटर, ठीक है, डेसीमीटर है तो उसके बाद से सेंटीमीटर, सेंटीमीटर और मिलीमीटर ऐसे हो सकता है, ठीक है। या तो सेंटीमीटर डेसीमीटर हो सकता है, या डेसीमीटर मीटर हो सकता है, या मीटर डेकामीटर हो सकता है। इस तरीके के साथ उसका वन टेंथ का सक्सेसिव यूनिट के साथ ये रिप्रेजेंट किया जाता है, ओके। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से प्लेन scale को रिप्रेजेंट किया गया है, जिससे आइडिया मिलता है कि ये प्लेन scale को बता रहा है। डायगोनल scale थ्री यूनिट को एक साथ इंडिकेट करके बताता है। Using a diagonal scale one can measure three dimension such as unit, tenth and hundred, ठीक है। एक यूनिट रहेगा, एक टेंथ रहेगा, एक हंड्रेड रहेगा, जैसे कि मीटर, डेसीमीटर एंड सेंटीमीटर, ये तीनों को एक साथ इंडिकेट करके बता सकते हैं। जैसे कि अगर आपके सामने आ गया 62.6, आ, अगर ये दिया हुआ है, ठीक है, मीटर दिया हुआ है 62.6 मीटर, तो आप 62 को किस तरीके से देखो, यहाँ से यहाँ तक तो आपने 60 मीटर को रिप्रेजेंट कर लिया, फिर 2 मीटर 2 सेंटीमीटर यहाँ पर आ जाएगा, फिर उसके बाद से आगे यहाँ पर डायगोनली रिप्रेजेंट करते हैं तो यहाँ पर आ जाता है 62.6, ठीक है। इस तरीके से हमें मेजरमेंट करके scale को रिप्रेजेंट कर लिया जाता है। आगे डायगोनल scale के कुछ और पिक्चर्स देख सकते हैं जिससे कि आपको आइडिया मिल सके, आपको डिटेल में यहाँ पर शो भी हो रहा होगा, ओके।
आगे डायगोनल स्केल को और भी डिफरेंट डिफरेंट मेजरमेंट कौन कौन से मेजरमेंट करने हैं वो चीज़ें, जैसे 222 किलोमीटर जिसमें किलोमीटर भी आएगा, साथ साथ में आपको मीटर भी आएगा, ठीक है, और सेंटीमीटर भी आपको देखने को मिल जाएगा। तीन सक्सेसिव यूनिट यहाँ पर एक साथ में देखने को मिल जाएंगे। कॉर्ड स्केल की बात कर रहे हैं, ठीक है, डिफरेंट टाइप का ये कॉर्ड है, तो ये कॉर्ड टाइप का यूज जो मेजर किया जाता है सेट ऑफ एंगल, ठीक है, एंगल सेट ऑफ करने के लिए। It is mark either on rectangular और ऑर्डिनरी वुडन स्केल के लिए किया जाता है, ठीक है। आगे यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का पिक्चर्स बनाकर हम शो कर देते हैं। जैसे यहाँ पर अगर एंगल को रिप्रेजेंट करना है तो इस तरीके से हम बनाकर एंगल को रिप्रेजेंट कर लेते हैं। वर्नियर स्केल की बात करें तो इन 1631 पियरी वर्नियर इन्वेंटेड किए थे डिवाइस को, जिसका पर्पज था measure of fraction part of a graduated scale. It consist of two approximate scale, one of them is fix and is called a primary scale, ठीक है। The other movable and is called the vernier, ठीक है। अदर मूवेबल जो होता है उसको वर्नियर बोला जाता है। जैसे यहाँ पर पिक्चर्स देख सकते हैं कि ताकि आपको आइडिया मिल सके। यहाँ पर भी इस तरीके का वर्नियर है जो आप थियोडोलाइट में भी यूज करते हैं वर्नियर स्केल, ठीक है। Choice of scale of a map, किस तरीके से स्केल हम चॉइस करते हैं, तो scale of map is the ratio of distance drawn on the map to the corresponding distance on the ground. As the area involved are rather large, it is essential to select a suitable scale for representing the area on a map. Selection of the scale depend upon the purpose, size and required precision of plotting. जैसे यहाँ पर देख सकते हैं लार्जर स्केल के लिए आ, किस तरीके का स्केल करेंगे, मीडियम स्केल के लिए क्या है, स्मॉल स्केल के लिए क्या हमने लिया है, ठीक है। स्केल से आपको पता चल गया होगा कि वन सेंटीमीटर इक्वल टू हंड्रेड यहाँ पर है, वन सेंटीमीटर टेन मीटर है, one centimetre equal to ten metre है, तो इससे आइडिया आपको मिल रहा होगा, ठीक है। ये इस तरीके का, ओके। और यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वर्क के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्केल है जो आप मतलब इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कि ताकि आपको आइडिया रहे कि बिल्डिंग साइट के लिए कैसा होता है, टाउन प्लानिंग स्कीम के लिए कैसा होता है, कैडेस्ट्रियल के लिए कैसा होता है, लोकेशन सर्वे के लिए कैसा होता है, टोपोग्राफिक सर्वे के लिए, ज्योग्राफिक अगर मैप्स है या रूट सर्वे है या लॉन्जिट्यूडनल सेक्शन है या क्रॉस सेक्शन है, तो इसके लिए क्या होता है, ये सारा कुछ डिटेल है, ठीक है। और उसके बाद से यूनिट मेजरमेंट किस तरीके से है, तो कुछ कन्वर्जन है यहाँ पर, ये देख सकते हैं कि एम के एस से सी जी एस में कैसे करते हैं, सी जी एस से एफ पी एस में भी कन्वर्ट करना है तो किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं, ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि ताकि आपको आइडिया रहे कि इस तरीके का कन्वर्ट आना चाहता है, ठीक है। अगर जब आर एफ कैलकुलेट करना होता है तो ये कन्वर्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि सेम यूनिट में लाने के लिए ये कन्वर्जन बहुत ज़रूरी होते हैं, चाहे वो लेंथ वाइज में हो, यहाँ पर लेंथ वाइज में है और यहाँ पर एरिया वाइज में है, ओके। और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो नोट डाउन कर सकते हैं, जो आपके आ, अभी इतना जो डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं उसका पूरा का पूरा यहाँ पर डिटेल में है, जैसे कि सर्वे क्या होता है, उसके ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, उसके यूज क्या होता है, जियोडेटिक सर्वे और प्लेन सर्वे में डिफरेंट क्या होता है, टोपोग्राफिक सर्वे एंड कैडेस्ट्रियल सर्वे में आ, क्या होते हैं उसको एक्सप्लेन करने की बात कर रहा है यहाँ पे। फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ surveying क्या होता है, ये चीज़ें भी समझाया, एक्सप्लेन करके बताया था, ठीक है। उसके बाद से classification of survey based on instrument, objective of surveying and methods of employed, इसके बारे में बताया। फिर बाद में प्लान और मैप्स के डिफरेंस के बारे में बताया और उसके बाद scale को एक्सप्लेन करने की बात किया है। तो ये सारा कुछ डिटेल आपको एक्सप्लेन करके समझा दिया है। तो ये सारे क्वेश्चन का आप अगर ये थ्री वीडियोज, इसके पहले के जो दो वीडियोज आपने प्रीवियस एक वीक पहले देख लिया था, और ये जो वीडियोज है आपको जो देख रहे हैं इससे रिलेटेड आपको सारा जो जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पर देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये सारे क्वेश्चन को आप सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे लीनियर मेजरमेंट। तो आज के लिए इतना रखते हैं। Thank you, thank you, thank you.